नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों, आप सभी का हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मित्रों, आज हम बात करते हैं एक जनवरी से लेकर सात जनवरी 2024 तक का इस हफ़्ते का तीन राशियों का राशिफल कैसा रहने वाला है। सिंह, तुला और कुंभ। मित्रों, सबसे पहले बात करते हैं एक जनवरी से लेकर सात जनवरी 2024 तक का इस हफ़्ते का सिंह राशि के जातक और जातिकाओं का कैसा रहने वाला है राशिफल। शनिदेव चंद्र राशि से आपके सातवें भाव में स्थित होने के फल स्वरूप सेहत के नज़रिए से है सप्ताह थोड़ा कम ठीक रहेगा, इसलिए जो आप खाएँ उसके प्रति सावधान रहें और जितना संभव हो अधिक मसालेदार खाने से परहेज करते हुए आपकी दिनचर्या में योग और व्यायाम का सहारा लें। इस राशि के जातकों के लिए आर्थिक लिहाज से यह सप्ताह काफ़ी अच्छा जाने की उम्मीद है, क्योंकि यहाँ की दशा और दिशा इस समय आपके लिए काफ़ी अनुकूल स्थिति में नज़र आ रही है। ऐसे में आप प्रॉपर्टी या ज़मीन से जुड़े किसी कोर्ट कचहरी के मामले में भी सफलता अर्जित कर सकते हैं। इस सप्ताह ना चाहते हुए भी पारिवारिक सदस्य या जीवन साथी आपके मानसिक तनाव की वजह बन सकते हैं, क्योंकि संभव है कि वो आपसे किसी ऐसी चीज़ की मांग करें जिसे पूरा करने के लिए आपको अपनी आपका एक बड़ा भाग खर्च करना पड़े। इसलिए आपके लिए बेहतर यही होगा कि आप उनकी इस मांग को लेकर सही संवाद करते हुए उन्हें समझाने का प्रयास करें। इस सप्ताह आप अपने पूर्व के लंबित पड़े कार्यों को समय पर पूरा करने में सफल रहेंगे, जिससे इस राशि के जातकों को इस दौरान पदोन्नति, वेतन वृद्धि और कार्य क्षेत्र के उच्च पद भी मिलने की प्रबल संभावना है। कई छात्रों का आवश्यकता से अधिक आत्मविश्वास और आलस्य इस सप्ताह उनके पतन का सबसे मुख्य कारण बन सकता है, इसलिए इन लक्षणों से आपको दूर रहने की ज़रूरत है, अन्यथा आप ना चाहते हुए भी खुद को अपने लक्ष्य की रेस से बाहर कर देंगे।
उपाय करना है प्रतिदिन चवालीस बार ओम हन हनुमंते नमः इस मंत्र का जाप करें। इससे आपके सप्ताह आने वाले संकट टल जाएँगे। मित्रों, यदि इस सप्ताह हम तुला राशि के जातक और जातिकाओं के राशिफल के बारे में बात करें तो चंद्र से केतु आपके बारहवें भाव में स्थित होने के परिणाम स्वरूप इस सप्ताह आपके ऊपर कुछ अधिक भावुक मिजाज छाया रहेगा, जिसके कारण आप दूसरों से खुलकर बात या संवाद करने में कुछ संकोच महसूस कर सकते हैं। ऐसे में यदि आप खुद को तनाव मुक्त रखना चाहते हैं तो आपके लिए बेहतर यही होगा कि बीती बातों को दिल से निकालकर नई शुरुआत करने का प्रयास करें। आपको ये बात समझनी होगी कि अगर आप अपनी रचनात्मक प्रतिभा को सही तरीके से इस्तेमाल करें तो वह काफी फायदेमंद साबित होगी और आप उसी ही की मदद से अपनी आर्थिक स्थिति को बेहतर कर सकेंगे, जिससे आने वाले समय में आपको अच्छा लाभ मिल सकेगा। इस सप्ताह आपके कुटुंब में उत्साह का माहौल रहेगा और सभी सदस्य प्रसन्न दिखाई देंगे। परिवार में लोगों की खुशी देखकर आपके मुख पर भी मुस्कान दिखाई देगी और आप पारिवारिक सुख प्राप्त करने में सफल होंगे। आपको इस पूरे ही हफ्ते अपने वरिष्ठों और उच्च अधिकारियों से पूर्ण प्रशंसा और सहयोग मिलेगा। इसके अलावा आपके द्वारा की गई यात्राएँ भी इस दौरान आपको बहुत लाभ पहुंचाएँगी, क्योंकि आपकी कुंडली में कई शुभ ग्रहों का प्रभाव आपके हित में दिखाई दे रहा है। मजबूत घर के लिए मजबूत नींव का निर्माण जिस प्रकार बेहद आवश्यक होता है, ठीक उसी प्रकार बेहतर भविष्य प्राप्ति हेतु अच्छी शिक्षा ग्रहण करना भी उतना ही जरूरी होता है। परंतु इस बात से आप इस सप्ताह बिल्कुल अलग ही दिशा में चलते दिखाई देंगे। उपाय करना है शुक्रवार के दिन वृद्ध महिलाओं को भोजन दान करें। मित्रों, यदि इस सप्ताह हम कुंभ राशि के जातक और जातिकाओं के राशिफल के बारे में बात करें तो चंद्र के संबंध में देवगुरु बृहस्पति आपके तीसरे भाव में स्थित होने के कारण यदि आप एसिडिटी, अपच और गठिया जैसे रोगों से परेशान थे तो इस सप्ताह आपको इन रोगों से कुछ राहत मिलने के योग बनेंगे। हालाँकि बावजूद इसके आपको समय समय पर होने वाली सर्दी जुकाम जैसी छोटी मोटी समस्याओं से अपना बचाव करने की सलाह भी दी जाती है। इस सप्ताह जिस तेजी से आपकी आमदनी में वृद्धि होगी, उतनी ही तेजी से वो धन आपकी मुट्ठियों से आसानी से सरकता भी दिखाई देगा। हालाँकि बावजूद इसके आपको इस पूरे ही समय भाग्य का साथ मिलते हुए आर्थिक तंगी से दो चार नहीं होना पड़ेगा। आपके दूसरे भाव में राहु के स्थित होने के फल स्वरूप सप्ताह आपको शुरुआत से ही अपने माता पिता की सेहत के प्रति सजगता बरतने की ज़रूरत होगी। इसके लिए उनके साथ समय व्यतीत करते हुए उनकी सेहत का ध्यान रखें और ज़रूरत पड़ने पर उन्हें किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाँच के लिए लेकर जाएँ। इस सप्ताह आप अपने पूर्व के लंबित पड़े कार्यों को समय पर पूरा करने में सफल रहेंगे, जिससे इस राशि के जातकों को इस दौरान पदोन्नति, वेतन वृद्धि और कार्य क्षेत्र के उच्च पद भी मिलने की प्रबल संभावना है। वो छात्र जो उच्च शिक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए सप्ताह अच्छा खासा रहेगा। खास तौर से इस सप्ताह की शुरुआत आपसे आर्थिक मेहनत कराएगी, परंतु इसके बाद आप कम मेहनत करके भी अधिक अंक प्राप्त कर सकेंगे। उपाय करना है, शनिवार के दिन शनि ग्रह के लिए यज्ञ हवन ज़रूर करें। तो मित्रों, मेरे प्यारे साथियों, ये था एक जनवरी से लेकर सात जनवरी 2024 तक का इस सप्ताह का तीन राशियों का बिल्कुल सत्य और सटीक राशिफल। सिंह, तुला और कुंभ। मेरे प्यारे मित्रों, यदि आपको हमारा बताया हुआ राशिफल सत्य लगे, अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मित्रों, यदि आप में से कोई भी भाई बहन अपनी जन्म कुंडली, हस्तक रेखा, मस्तक रेखा दिखवाना चाहता है या अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहता है या फिर अपनी जन्म कुंडली के अशुभ ग्रह शांत कराना चाहता है या फिर जीवन में चल रही किसी भी समस्या को लेकर परेशान रहते हैं, उसके समाधान के लिए भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो मित्रों, अब यहीं पर हम अपनी वाणी को देते हैं विराम और आप सभी को करते हैं नमस्कार। फिर मिलेंगे नई ऑडियो वीडियो के साथ। जब तक के लिए आप सभी को पंडित राजगुरु शर्मा का नमस्कारम। जय हिंद, जय भारत।